आज मैं दोस्तों आपको झारखंड का एक कहानी सुनाने वाला हूँ। भाई ने बेच दी भैंस तो भाई को खेती किसानी में होने लगी प्रॉब्लम। उसने भी बना लिया सुपर स्कूटर। सुपर स्कूटर होता कैसा है, ये एक ट्रैक्टर में जो पावर टिलर होता है उसी प्रकार का इसने बनाया। कहते हैं कि आवश्यकता आविष्कार की जननी होती है। जब तक कोई समस्या नहीं आती उसका समाधान भी नहीं खोजा जाता। यह कहानी एक ऐसे किसान की सूझबूझ से जुड़ी है जिसके भाई ने घर की दोनों भैंसें बेच दी थी, लिहाजा दूसरे भाई को खेती किसानी के लिए दूसरों से बैल मांगने पड़ते थे। लेकिन ऐसा कब तक चलता। यह भाई छोटा मोटा गाड़ी मैकेनिक था। उसने कबाड़ से एक स्कूटर खरीदा और उसके इंजन से पावर टिलर बना लिया। जैसा कि आप लोग पिक्चर में देख रहे हैं, इसने पावर टिलर बनाया। जिंदगी में अगर कुछ करने की ठान लो तो असंभव भी संभव हो जाता है। यह desi jugad की पावर टिलर भी इसी का उदाहरण है। अगर आप नई पावर टिलर खरीदेंगे तो काफ़ी महंगी पड़ेगी। इसने मात्र आठ हज़ार में पावर टिलर बना लिया, लेकिन यह कुछ हज़ार रुपए में बनकर तैयार हो गई। इसमें कबाड़ से तीन हज़ार रुपये में खरीदा गया स्कूटर का इंजन लगा है। कहते हैं कि आवश्यकता पड़ने पर कोई भी काम आसान हो जाता है। जब कोई समस्या नहीं आती उसका समाधान भी नहीं खोजा जाता। यह कहानी एक ऐसे किसान की सूझबूझ से जुड़ी है जिसके भाई ने घर की दोनों भैंसें बेच दी थी, लिहाजा दूसरे भाई को खेती किसानी में दिक्कत होता था। छोटा मोटा मैकेनिक था जिससे वो मशीन मैकेनिक और गाड़ी बनाने में उसे काफ़ी सहायता मिला क्योंकि वो एक मैकेनिक था। यह मामला कुछ समय पुराना है, लेकिन इसे आपके लिए पढ़ा रहे मालूम चले आपको, ताकि आप भी निराश और हताश न हो और समय आने पर अच्छा कार्य करें। यह पावर टिलर दस गुने कम खर्च पर खेती की जुताई कर रहा है, यानी ढाई लीटर पेट्रोल में पाँच घंटे तक खेती की जुताई कर सकता है। रमेश तीन भाई बहनों में सबसे बड़े हैं। तीन साल की उम्र में वे पिता के साथ पुणे चले गए थे। पिता वहां मजदूरी करते थे। उन्नीस सौ पंचानवे में रमेश बजाज शोरूम पर काम करने लगा। 2005-6 में बजाज कंपनी से मैकेनिक की ट्रेनिंग ली, लेकिन कम पढ़े लिखे होने से उन्हें जॉब नहीं मिली तो वे गांव लौट आए और उसके बाद इस तरह का किए वो कारनामा जिससे उनका हो रहा है सराहना। तो आप भी सब्सक्राइब ज़रूर कराना और ख़ुद भी करना।